दोस्तों, जैसे कि आप सभी को पता है कि जुलाई महीने में BSNL के साथ बहुत सारे कस्टमर जुड़े थे। BSNL के साथ ऑलमोस्ट 30 लाख न्यू सब्सक्राइबर जुड़े थे, जो कि jio, airtel, vi को छोड़कर आए थे। अभी मार्केट एनालिसिस के थ्रू ये पता चला है कि ये जो 30 लाख सब्सक्राइबर, 30 लाख कस्टमर BSNL के साथ जुड़े हैं, शायद ये लोग BSNL के साथ फ्यूचर में कंटिन्यू नहीं करेगा। एक्चुअली ऐसा क्यों बोला जा रहा है वो आपको समझना पड़ेगा। और इसके ऊपर जो स्टेट्समेंट्स हमारे न्यू टेलीकॉम मिनिस्टर ज्योतिरादित्य सिंधिया ने दिया है वो क्या है, वो मैं आज के इस वीडियो में बताऊंगा, तो वीडियो को पूरा ज़रूर देखिए। दोस्तों देखिए, सबसे पहले मार्केट एनालिसिस के थ्रू ये एक्सपर्ट्स के द्वारा कहा गया है कि BSNL के पास अभी भी पूरे पैन इंडिया पे 4G नहीं है और दूसरे कंपनी jio और airtel की बात करें तो वो 5G दे रहा है, अनलिमिटेड दे रहा है, फ्री में दे रहा है, ठीक है। हालांकि वहाँ पे कुछ बदलाव किया गया है कि टू जी बी डेटा वाला प्लान अगर आप लेंगे तो ही आपको 5G unlimited मिलेगा, लेकिन फिर भी वो लोग दे रहे हैं। अभी बहुत सारे लोगों का ये कहना है, एक्सपर्ट्स के द्वारा ये कहा जा रहा है कि BSNL के पास अभी भी पूरे पैन इंडिया पे 4G है ही नहीं, तो इसीलिए शायद ये जो लोग आए हैं, 30 लाख लोग आए हैं ना, इसमें से आप 50-50 कर देंगे तो 50% लोग जो है अपना जो सेकेंडरी सिम है उसको चेंज करके BSNL पे शिफ्ट कर लिए हैं और 50% लोग ऐसे भी हैं जो जो लोग प्राइमरी सिम को BSNL पे कन्वर्ट किया है। अभी प्राइमरी जो लोग आए हैं 50% लोग, वो लोग शायद इस साल के अंत तक और नहीं तो इस साल के पहले ही BSNL को छोड़कर चले जाएंगे, क्योंकि बहुत सारे लोगों को अभी भी 4G नहीं मिल रहा है और बहुत सारे लोग ऐसे भी हैं जो लोगों का नेटवर्क का प्रॉब्लम हो रहा है, ठीक है, BSNL पे, तो वो लोग शायद BSNL को छोड़कर जा सकते हैं। लेकिन जो 50% लोग आए हैं जिनको सिर्फ और सिर्फ एक सिम रखना ज़रूरी होता है, सेकेंडरी सिम रखना ज़रूरी होता है, क्योंकि वो लोग का जो एसएमएस वगैरह होता है, ओटीपी वगैरह होता है, ये सब आने के लिए वो लोग सेकेंडरी सिम को यूज़ करते हैं, बैंक में या स्कूल में या कॉलेज में दिया हुआ होता है, इसीलिए तो वो लोग शायद नहीं जाएंगे। लेकिन ऐसा कहा जा रहा है कि 50% लोग जा सकते हैं। आपको क्या लगता है ये नीचे कमेंट में बता सकते हैं। लेकिन ज्योतिरादित्य सिंधिया ने क्या कहा है, देखिए दोस्तों, Indian new telecom minister Jyotiraditya Scindia ने कहा है कि BSNL को बहुत जल्दी सुधारना पड़ेगा। BSNL को 4 से 5 काम करने के लिए ज्योतिरादित्य सिंधिया ने बताया है। एक तो है कि BSNL का कस्टमर फीडबैक लेना पड़ेगा कि वो लोग BSNL को आ, मतलब ये यूज़ करके कैसे फील कर रहा है, मतलब अगर कोई प्रॉब्लम हो रहा है तो उनका लेना पड़ेगा, ये सब कुछ फ़ोन करके कस्टमर फीडबैक लेना पड़ेगा हर एक कस्टमर को। ये काम BSNL को जल्द से जल्द शुरू करना पड़ेगा। दूसरा है कि BSNL को 4G जो लॉन्च है वो जल्द से जल्द करना पड़ेगा और एम्प्लॉयज़ को आगे से बेहतर तरीके से काम करना पड़ेगा। तीसरा है कि BSNL का एक प्रॉब्लम, बहुत बड़ा प्रॉब्लम है कि कस्टमर केयर लोग फ़ोन नहीं उठाते, लेकिन अभी आप देखेंगे तो कस्टमर केयर लोग फ़ोन उठा रहे हैं और ढंग का बात भी कर रहे हैं। लेकिन पहले फ़ोन ही नहीं उठाते थे और फ़ोन अगर उठाते थे तो बहुत दिक्कत होती है उनको बात करने में, क्योंकि वो लोग सरकारी एम्प्लॉयज़ हैं तो वो लोग फ्री में पैसा लेना चाहते हैं, ठीक है। तो हाँ, वो लोग अभी ठीक ठाक काम कर रहे हैं, तो कस्टमर केयर को भी सुधरना पड़ेगा, क्योंकि कोई अगर कस्टमर केयर पे फ़ोन कर रहा है तो उनको कोई प्रॉब्लम है, ठीक है, तो वो जल्द से जल्द सुधारना पड़ेगा। चौथा जो काम है BSNL को करना पड़ेगा वो है BSNL को कस्ट जितने भी कस्टमर अभी है BSNL के पास, उस कस्टमर को कंटिन्यू करने के लिए न्यू न्यू प्लान लॉन्च करना पड़ेगा, ऑफ़र देना पड़ेगा, तब जाके BSNL टिक पाएगा मार्केट में और BSNL जो है कस्ट, अपने कस्टमर को पकड़ के रख पाएगा। ये एक काम करना पड़ेगा। और पांचवा एक काम है जो कि BSNL को बहुत जल्दी काम ये शुरू करना पड़ेगा कि BSNL का नेटवर्क को सुधारना पड़ेगा, क्योंकि टू जी हो, थ्री जी हो, जो भी नेटवर्क जहाँ पर चल रहा है ना, उसको अगर फोर जी लॉन्च करने में देरी भी लगेगा, लेकिन टू जी थ्री जी जो नेटवर्क है ये सुधर जाएगा तो लोग एटलीस्ट कॉल कर पाएंगे, एटलीस्ट थोड़ा बहुत इंटरनेट का यूज़ भी कर पाएंगे, तो ये भी करना पड़ेगा। तो ये पांच चीज़ जो है BSNL के ऊपर थोपा गया है, BSNL एम्प्लॉयज़ के ऊपर बोला गया है कि आप लोगों को जल्द से जल्द करना पड़ेगा, नहीं तो BSNL अपने जो कस्टमर आया है उसको भी खो देगा। तो आपको क्या लगता है इसके बारे में नीचे कमेंट में बता सकते हैं, और इस तरह का BSNL रिलेटेड हर एक अपडेट जानने के लिए प्लीज़ मेरे चैनल के साथ जुड़े रहिए। तो आज के लिए इतना ही, good bye and take care.